पूरे प्रदेश में कोडोना से बचाव के लिए लगाई जा रहे हैं टीके की कमी पर कॉंग्रिस विधानमंदल दल के नेता अजीत शर्मा ने केंद सरकार और राज सरकार पर जम करने साना साधा है उन्होंने कहा है कि संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है अस्पताल में मरीजों की संक्या बढ़ रही है ऐसे में कोडोना टीका की कमी बात का सबूत है कि सरकार अपने वादों में विफल होती नजर आ रही है इसके साथ ही उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी पर निशाना साथते हुए कहा है कि जहां एक तरफ प्रधानमंत्री टीका उत्सव मना रहे हैं वहीं बिहार के अस्पतालों में टीके की कमी है इसके साथ ही उन्होंने सरकार पर हमला करते हुए या भी कहा कि आप जनता को बेवकूफ मत समझिये जहां एक तरफ आप टीका उपलब्द करवाने की बात कर रहे हैं वहीं अस्पतालों में इसकी कमी देखी जा रही है इसके साथ ही उन्होंने टीके के लिए मांग भी की है उन्होंने कहा है कि आप अस्पतालों में टीके उपलब्द करवाएं ताकि लोगों की जान बद सके जिस तरह से कुरोना संक्मृतों की संख्या लगातार बढ़ रही है इसके लिए अजीत शर्मा ने सरकार से अपील की है कि अस्पतालों में टीका उपलब्द करवाया जाए क्या कुछ कहा है अजीत शर्मा ने आईए सुनाते हैं उनके बयान को गजब बात है देखिए अभी क्या है पूरे बिहार में ये जो कोविड नाइटीन का टीका जिसे वैक्शिन कहते है आज पूरा भागलपूर मेडिकल कॉलेज में ताला बंद है एक भी टीका उपलब्द नहीं है एक भी वैक्शिन उपलब्द नहीं है और इस तरह से अफ 2020 का उपलब्द नहीं है अगर काहीँ दो सरकार रही है इस पर सरकार को अर बिहार की जनता को इतना बेकूफ मत समझे, लोग तरह हिमाम में टीका उपलब्द कराईए और लोगों का जान बचाईए बचल वोगी खूवर खूपाईएग हिसे झाल टीका जान बेकूफ मत समझेमा